Hello guys, welcome back to my channel. मैं हूं अनुराधा सिंह और अब हम लोग Rohtang pass से वापस जा रहे हैं Solang valley via Atal tunnel. So ये गाइस आप रास्ता देखो, कितना खूबसूरत रास्ता है ये, और बिल्कुल बर्फ़ से ये रास्ता जो है कवर हो चुका है। आप पहाड़ वगैरह उधर देखो, कितना सुंदर लग रहा है, बहुत ही अमेजिंग लग रहा है। और गाइस आज का वेदर जो है बहुत ही अच्छा है, बारिश हो रही है, सो बहुत ही मज़ा आया मुझे। यहाँ का टेम्परेचर जो है वो -14 डिग्री है, बट फिर भी हमें बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत ज़्यादा। गाइस अगर अब तक आपने मेरा Rohtang pass वाला वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ वो वीडियो ज़रूर देखें। पहले ये वीडियो कंप्लीट कर लें, फिर वो वीडियो जाकर ज़रूर देखें। मैं आई बटन पे डाल दूँगी लिंक उसका, सो that आप इजीली देख सको, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक मैं डाल दूँगी और आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से चेकआउट कर सकते हो। अभी फ़िलहाल आप ये जो व्यू है Rohtang pass से solang valley वापस जाने का, आप ये व्यू देखें, इतना सुंदर है। ये रास्ता बहुत ही अमेजिंग है और यहाँ मैं बिल्कुल इतना सुंदर रास्ता कोई भला कैसे कट कर सकता है, इसलिए मैं कुछ भी नहीं कट कर रही हूँ यहाँ पर, क्योंकि सब कुछ बहुत खूबसूरत लग रहा था। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मैं क्या कट करूँ क्या नहीं कट करूँ, इतना सुंदर रास्ता है ये। हम लोग solang valley via Atal tunnel जाएंगे और atal tunnel जो है वो हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे अटल बिहारी वाजपेयी, उनके नाम पर बना है। और इस atal tunnel की वजह से जो हमारा टाइम, ट्रैवलिंग का जो टाइम है वो काफ़ी रिड्यूस हो जाता है। पहले क्या होता था ना कि जो हमारे स्पीति है और लेह लद्दाख है, वहाँ पर मतलब 6 महीने तक वो बिल्कुल कट जाता था इंडिया से। सो इस वजह से ये atal tunnel भी बनाया गया है, सो that वो जो है स्पीति, लेह लद्दाख, वो सब एरिया कट ना हो। और ये पूरा जो लेंथ है atal tunnel का वो 9 किलोमीटर है और इससे ट्रैवलिंग का टाइम बहुत ही ज़्यादा बच जाता है और बहुत ही सुंदर लग रहा है ये atal tunnel जो है।
पहले स्पीति लेह लद्दाख जो है रोहतांग के थ्रू जाना पड़ता था और rohtang pass जो है वो नवंबर और दिसंबर में जब भी बर्फ़ ज़्यादा पड़ती है तो वो बंद हो जाता है, जिस वजह से स्पीति और लेह लद्दाख लोग नहीं जा सकते थे। बट अब वो इजीली atal tunnel के थ्रू जा सकते हैं। लेह लद्दाख, स्पीति कहीं भी जाना हो आराम से जा सकते हैं।
तो अब हम खा रहे हैं मोमोज, उसके बाद हम चाय पियेंगे, फिर हम खाएंगे मैगी, बस इतना ही।
हम solang valley पहुंच चुके हैं और अभी हम उधर से इधर आए हैं और अभी कुछ खा के फिर हम यहाँ से निकलते हैं और बाकी एक्सप्लोर करते हैं।
एक और कप करना था लेमन टी का, एक और कप चाहिए नींबू का।
अब हम लोग यहाँ पी रहे हैं लेमन टी और फिर एनर्जी आ जाएगी इसे पीकर और उसके बाद फिर से हम घूमना स्टार्ट करेंगे। अब हम solang valley जो है पैदल पैदल एक्सप्लोर कर रहे हैं, सब जगह आसपास जो जगह है घूम रहे हैं। आप देखो गाइस कितना ज़्यादा ग्रीनरी है, बहुत ही ग्रीनरी है। solang valley की अच्छी बात ये है कि यहाँ पेड़ पौधे बहुत ही ज़्यादा हैं और जब पेड़ पौधे देखते हैं तो आपको पता है कितनी ज़्यादा खुशी मिलती है, हर किसी को खुशी मिलती है पेड़ पौधों को देखकर। मतलब ये हमारी जान है, मतलब नेचुरल ब्यूटी है बिल्कुल ये। पेड़ पौधे तो हमारी जान है ही, बट हमारी जान जो है वो उनसे ही है। पेड़ पौधे यहाँ पर दिल्ली में रहने के बाद ना आपको पता लगेगा कि ऐसे जगह जाने के बाद कितनी ज़्यादा खुशी मिलती है। बस ऐसा लगता है कि सारा ऑक्सीजन बस ले लो, अब ले। अब यहाँ पर हम भुट्टा खाने वाले हैं और ठंड में भुट्टा खाने का मज़ा ही अलग है।
और ये है अनुराधा सिंह जो भुट्टे में लगी हुई है, the traditional beauty. ये और अकेले खाने में शर्म भी नहीं आता इसको। तो सोलांग जैसे मैं पहले बता रहा था, ये माउंटेन स्पोर्ट्स के लिए काफ़ी फेमस है। माउंटेन स्पोर्ट्स यहाँ पे काफ़ी फेमस है। और ये जो रास्ता देख रहे हैं ना, ये जो नया atal tunnel बना है उसको होते हुए लेह स्पीति के लिए जाता है ये रास्ता।
इस जगह पर जैसा कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर पैराग्लाइडिंग सेशन चल रहा है। तो ये जो प्लेस है यहाँ पर माउंटेन स्पोर्ट्स, स्की और पैराग्लाइडिंग ये सब होता रहता है। और आप देखो यहाँ पर पैराग्लाइडिंग वाला व्यू। solang valley की सबसे अच्छी बात ये है कि यहाँ पर हरियाली बहुत ज़्यादा है। आप देखो कितना ग्रीनरी दिख रहा है। यहाँ पर पिक्चर्स भी बहुत ही अच्छे आए हैं और मैंने यहाँ पर बहुत सारी अभी पिक्चर्स क्लिक करी है, बहुत ही अच्छी पिक्चर्स आई हैं यहाँ पर।
दिखाओ कुछ खाऊंगा थोड़ी देर। आज वैसे बारिश है तो ज़्यादा हम लोग इसमें एक्टिविटीज हो नहीं पाएंगी। और यहाँ पे एक है Atal Bihari institute of skiing and mountaineering करके, वो उस साइड वो जो ग्रीन वाला दिख रहा है वो है वो। मैंने पहले उसका क्लिप ले लिया है, मैं डाल दूंगा इसमें। और ये है आपके सामने जो है, ये है रोपवे एंड स्की सेंटर। ये देखो, ये है यहाँ पे।
सो गाइज, हम आ गए हैं यहाँ पर रोप वे एंड स्की सेंटर में और यहाँ पर हम एक्टिविटीज़ करने वाले हैं। मेरा फ़ोन बिल्कुल चार्ज नहीं है क्योंकि हमने रोहतांग वाला भी वीडियो बनाया है, सो डिस्चार्ज हो गया आईफोन का, आपको पता ही है जल्दी डिस्चार्ज हो जाता है। सो शायद मैं अब ज़्यादा शूट ना कर पाऊँ क्योंकि चार्ज नहीं है ये फ़ोन।
बेस स्टेशन कोठी गुलामा स्टेशन, ये मेरे ख्याल से इनका कुछ है वो रोहतांग रोपवे का डिजाइन रखे हुए हैं वो स्कीइंग वाले।
प्रकृति की सभी चीज़ों में कुछ ना कुछ अद्भुत है। बस एक नज़रिया चाहिए जिससे हम इस खूबसूरती को देख सकें और उसे संभाल कर रख सकें। कुदरत को देखने का अगर आप अपना नज़रिया और गहरा करते हैं तो ये दुनिया, सच बताऊं, आपको बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगने लगेगी।
सो गाइज़, यहाँ पर solang valley भी हमने कवर कर लिया है और अब वापस मैं जा रही हूँ अपने होटल और फिर मैं आपसे मिलूँगी होटल में। तब तक आप ये जो इतना खूबसूरत सा व्यू है उसको आप इंजॉय कीजिए। ये रास्ते आप इंजॉय करते हुए हमारे साथ चलिए।
अब हम लोग थोड़ा रेस्ट करेंगे और आज का दिन बहुत ही अमेजिंग रहा, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया, हमने बहुत जगह घूमा। मतलब आज का वेदर बहुत ही अमेजिंग हो गया था। मतलब यहाँ होटल वाले ने भी बोला कि आप लोग लकी हो कि इतना अमेजिंग वेदर हो गया, वरना लोग तरस जाते हैं ऐसे वेदर के लिए, यहाँ घूमने आते हैं, कभी ऐसा वेदर होता नहीं है। बट हमारे टाइम में अच्छा वेदर हो गया और हमने फर्स्ट टाइम स्नोफॉल देखा तो बड़ा मज़ा आया हमें। सो बहुत मज़ा आया। फिर भी इतनी थकावट तो है नहीं, बट स्टिल थोड़ा सा रेस्ट कर लूँगी so that next day continue करना है, फिर नेक्स्ट डे हमें घूमने जाना है। तो फिर से मिलूंगी गाइज मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो और अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, फैमिली के साथ शेयर करें, सबके साथ शेयर करें। और अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और वीडियो मेरी आप देखते हो फिर भी सब्सक्राइब कर दें यार, देर किस बात की, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। तो फिर से मिलती हूँ गाइज मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा, बाय।